कि हेलो दोस्टों वेरे गुड़ बॉर्णिंग और आज हम फिर से एक सेशन ले रहे हैं हम प्रीविस यए और कॉस्टं का जो कि एक्जाम पॉइंट अपॉइंट आए वे हैं और किसा ने किसी एक्जाम में आते रहते हैं तो एसे चाहे किसी भी एक्जाम की तयारी करो आप इंडिया लिमिटेट का एक्जाम हो दियमर से अक्कल करवारी एक निकरवारी चाहे किसी भी स्टेट के जाहिए का एक्जाम हो यह सब के लिए एकवली यूस्पल ना करते वह मैरा धर्मेंदर और हमस्ट करते हैं हमएरे निमेरिकल कोशन सौलू करना तो आज कि मारा इसके पुछ रखेक्शन में पुछ रहा है कि वह कोई टेकनिक है चाहिए फाल सेख्वेंसी मोड़िक्शन है या पी-सीए में या ए-म या-प्या प्यम के विच इस ट्रांसट्पर्म एन अनलोग टेलीफोन शर्किट इन्टो डिजिटल सिग्नल यानि सबसे पहले प्रहले करती है अभी अनलोग टेलेफोन सरकेट को किसमें करनोट करती है डिजिटल सिगनल के अंदर एंड इंवाल्व थ्री कंज्यूकुटिव प्रोसेस कौन कोन से कर प्रोसेस इसके अंदर शामिल होते हैं सेंप्लिंग क्वांटाइजिशन और एंकोडिंग और जो अमारे एंकोडिंग क्या होती है यह भी हम साथ में देख लेते हैं तो बात करें सेंप्लिंग की सेंप्लिंग क्या होती है कि कंवर्ट एनालोग सिगनल टू सिक्वेंस नंबर यह तो हो गया हमारे सेंप्लिंग इसी तरह से क्वांटाइजिशन क्या हो गया है मैच इच सेंपल वे रंदर नेस्ट कोशन की मात करें कि भी टेलनेट एफटीपी डी एनस एना एस टीटीपी यह और एक्जमपल ओप्रोटोकोल डेट आर यूज़ इन यह यह कौन से जो यह प्रोटोकोल है कौन सी लेयर के अंदर ओएसाइए लेयर के अंदर यूज़ किया जाता है जो हमने के अंदर प्रोटोकोल होते है एक तो था आसकी यह होता जेपीजी एक होता जीयर और प्रजेंटेशन लेयर का काम क्या होता है कोडिंग और कनवर्जन ऑफ फंक्शन सेशन लेयर के बात करें सेशन लेयर औफ और साइबर्स मोड़ आं उसके एग्जमपल है एनसे इसे तरह से करेंगे कि जो एक्जाम में चार हमारे ऑप्षेन है वह भी हमें नहीं पता तो कैसे करें ठीक है अब आता थी विस्ट टाइप ओफ एर्र डिटेक्शन यूज बाइनरी डिविजन यह बहुत बार कुश्चन एक्जाम में पूछा गया बहुत एक्जाम में पढ़े तो ब्रांचिंग इंस्ट्रेक्शन के अंदर हमने क्या क्या चीजे पढ़ी तो आपको पढ़ना पढ़ेगा मैं यहां पर इसको पूरा एक्प्लेइन ब्रांचिंग को इस पेशली निकरूं कि अच्छा खासा टॉपिक है आप इसे वहां पर पढ़ो तो वहां प अच्छेशन के पास में यह आपके अड्रेस बस एक्राउच सिस्टीन बीत तो सिस्टीन बीट में मतलब यह मानलो आप टू की पावर क्या हो गया एक ट्रजैने में तो पावर फूर है mhm address वस है मेरे पास मैं 16 bit 16 bit का मतलब हम विमें टू की power 16 location इससे क्या कर सकता हूँ आपने identify कर सकते टू की power 16 में से टू की power 10 तो मेरा क्या हो गया टू की power 10 इंटू इसको लिख सकता हूँ मैं 2 की power 6 टू की power 10 10 का मतलब हो गया मेरा kilo byte ठीक है किलो बाइट और 2 की पावर 6 का मतलब हो गया 64 तो इसका आंसर मेरा क्या हो जाएगा 64 किलो बाइट जो कि एक्जाम में 64 बाइट लिख लेगा एक्चली इसको आपने आंसर में करतो 64 किलो बाइट तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दी अब next question के बात करें the register which keep track of the sequence of the instruction execution के लिए क्योंतर अच्छ का मतलब क्या क आ creator माइक्डिज्ट्ट करेगा तो वमारा स्थ्कец घडिटरे Adm माइक्रो प्रोसेसर एंड इन्पूट आउट्पूट डिवाइस तो हमारे सिंकुर्नस डेटा ट्रांसफर भी होता है इंट्रप्टर ड्रीवन डेटा ट्रांसफर भी होता है तो हमारा आंसर क्यों जाएगा ओलॉफ अब आउप next question के बाद करें a ring counter consisting of five flip-flop will have five state ten state 32 state infinite state तो ring counter है अगर उसके मदर five flip-flop है तो हमारे state भी कितनी होगी five क्योंकि state ring counter with n flip-flop will have n state therefore the ring counter with five flip-flop will have five state next question the characteristics of a flip-flop is the flip-flop is a bi-stable device with only two stable state विलकुल q-bar and q-marे दो state होती ना होता the flip-flop have two output signal the output are complement of each other q and q-bar तो हमारा answer क्या हो जाएगा all of above next question है which of the following flip-flop cannot be converted to d-type flip-flop यानि किसको क्या कहते हैं cannot be convert यानि जिसको converted नहीं किया जा सकता है sr flip-flop में तो आपने conversion देख लिया बीच में क्या लगाते थे हम a s और r के बीच में note same jk flip-flop में भी हम यही काम करते हैं और master slave flip-flop भी हमारे क्या होता है दूए एक तरह से sr flip-flop होते हैं जो master and slave का अंदर connect होते हैं तो हमारा concerns का option क्या जाएगा d none of these next question की बात करें which one of the following can be used as parallel to series converter parallel to series converter decoder का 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 हम क्या होता है उमारा decode करना किसी को यानि parallel to series converter तो at least नहीं है digital counter का बंदब होता हो जो हमारे number count करता है multiplexer का काम होता है many to one में convert करना दी multiplexer का काम होता है one to many तो parallel to series यानि parallel में बहुत सारे input है उनको हमने एक single output के अंदर हमने दे दिया तो answer हमारा क्यों जाएगा multiplexer next question है full adder circuit can be implemented by full adder circuit को हमने देखा था full adder circuit का हमारा output में result होता है X or Y or Y X or Z और हमारे carry का जो इसका sum का result होता है यह और carry का result होता है हमारे पास में AB plus BC plus AC या जो भी आप बोलो सी है तो जब हमने पढ़ा था तो अपने बात करे थी कि full adder को हम half adder से बना सकते हैं plus one or gate से हम बना सकते हैं तो यहां पर only half gate यह तो गलत only end gate यह और gate यह भी गलत decoder का answer होता है one to many तो हमारे पास में एक option बलता है multiplexer क्यों कि हमारे इसके अंदर जो full adder इसके अंदर input कितने होता है multiple xy plus z तो इसलिए हम इसको फुल adder को circuit को किसे बना सकते हैं हम multiplexer की हर्फ से नेक्स्ट कोश्चन है which is not application of shift register तो shift register भी हमने जब यह इसके digital पढ़ाता तब हमने वहां पर shift register भी पढ़ाता तो shift register हमारा कौन साय जो एप्लिकेशन shift register का नहीं है सीरियल टू पैलल कंवर्टर पैलल टू सीरियल कंवर्टर शिमिट ट्रिगर ट्विस्टेड रिंग काउंटर तो सबसे पहले हम बात करें कि वह shift register हमारे होते क्या है shift register क्या होता है temporary data storage करते हैं यह इनका किया जाता data transfer और data manipulation के लिए यह जो serial in serial out या parallel in parallel out shift register वह क्या काम करते हैं time delay produce करते हैं और बाकि जो यह यह सिरियल तो पैलल लाओ parallel converter या parallel to serial converter यह एक्टर से ओव्वेसी बात है conversion नहीं कर रहे हैं और इनका use किसमें किया जाता जैसे serial in parallel out shift register using convert serial data into parallel data use in data communication use in communication line इसी तरह parallel in serial out shift register use as convert parallel data to serial data तो यहनि हमारा option यह और भी तो किसी भी condition के अंदर नहीं हो सकता तो हमारा next option है symmetry trigger वाला तो काम हम कुछ कर नहीं रहे तो इसका option तो क्या जाएगा see twisted ring counter यह रिंग काउंटर हमारे किसके अलब से होते हैं से shift register का यह application नहीं है हमारे ठीक है तो इसका answer क्या होगा symmetry का next question है हमारा Carnot map is used to Carnot map हमारा क्या है only simply circuit solving technique है अब इसका option देखते हैं Carnot map is used to minimize the number of flip flow जब circuit solving technique यानि circuit को अगर easy में करेंगे तो obvious सी बात है redundant इंटर में उनको minus कर देंगे तो एक तरे से नमबर आफ लिफ लोग उसकी विल्यूत क्या हो जाएगी कम ठीक है minimize the number of gate only डिज़ाइन गलाथ minimize the number of gate and fan यह भी गलाथ design gate नहीं तो इसका answer क्या जाएगा कॉर्णाट में अपी जूज तो minimize the number of flip-flop in a digital circuit next question है कि the general breakdown result basically due to general breakdown ने वह होता क्यों है तो general breakdown जो होता है उसमें पहले तो आप बात करेंकर general breakdown की भाई एक तरह से मारा पी है एक तरह यह एन और बीच में हमारी कर दो यह दोनों हेविली डॉप्ट लेर के मेरे विट्ट क्या हो जाएगी कम और जैसे रिवर्स बाइस दूंगा तो यह मेरी विट्ट क्या हो जाएगी तूट जाएगी ठीक है तो जेनर ब्रेक्डाउन अकर वेन हाई एलेक्ट्रिक फिड़िज अप्लाइड एक्रों से हैविली डॉप्ट पी जैंक्शन डाइड कोजिंग इलेक्ट्रेंड टू पास और पोटेंशल वेरे ने फ्लो एक्रोस देंक्शन तो जैनर ब्रेक्डाउन होता किसमें रिवर्स बाइस मे जो विड्ट है वो बहुत ही पतली है यानि नेरो है और उससे आपको क्या मिला हाई करेंट फ्लो मिला आपको मिनिमम वोल्टेज को पर है कॉंस्टेंट वोल्टेज को पर तो जैनर ब्रेक्डाउन रिजल्ट बैसिकली डू टू इंपक्टाइजेशन नहीं इसी का है हाई थर्मल एनरजी ओफ इलेक्टाउन नहीं तो जैनर ब्रेक्डाउन डिजल्ट बैसिकली डू टू इस्ट्रॉंग इलेक्ट्रिक फ्रीड एक्रोज दा जंक्शन नेक्स्ट की बात करें सेमी कंडुक्टर फोटो डायोड यूज तो सबसे बेले तो नाम अपन है फोटो डायोड के करें फोटो डायोड का मतलब क्या होता है जो मारे डायोड के उपर अगर लाइट की खिरने पड़ती है यानि अगर वो फोटोन को एब्जॉर्ब करेगा तो उसके अंदर क्या होगे करेंट पार तो फोटो डायोड भी हमारा जैने डायोड की तरह किस भी नहीं है तो यह हमारा प्रचाहिए क्या फोटो कंडुक्टिव एसमी कंडुक्टर फोटो डिवाइज बेस्ट ओन फोटो कंडुक्टिव एफेक्ट ठीक है तो हम नेक्स्ट के बात करें सोलीशन अगर आपको डिटेल में जाना तो आप यहां में पढ़ सकते मैंने आपको पूरा सॉलीशन आपके सामने लिख रखाए नेक्स्ट केस्ट तो बात करें नेक्स्ट के अंदर हम क्या करते हैं वोल्टेज अप्लाइट तो दा गेट वोल्टेज हम किसके एक रोस करते है VDS, वो सरी, gate k cross, वो क्या करता है, determine the conductivity of the device, तो यह नहीं MOSFET तो मेरा कैसे हो गया, voltage control, और BJT कैसी एक current control device, that use a current at the best terminal to control the current through the other two terminals, तो हमारी BJT कैसे हो गया, current control, तो answer क्या हो गया हमारा C, next question के बाद करे, a typical frequency counter, frequency counter नाम से तो आपको बता पढ़ेगा है, क्या काम करेगा मेरा frequency को counter करेगा, लेकिन यह आपका question यह नहीं कि frequency counter क्या काम करता है, तो भी पढ़ लेते हैं, frequency counter क्या है, portable electronic device है, that measure the frequency of a signal by counting the number of oscillation, कैसे करते हैं, frequency counting the number of oscillation, और pulse per second in a periodic signal, it can measure the frequency of both analog and digital signal, including those with sinusoidal, square, triangle, or so-tooth waveform, यह है typical frequency converter, जो है, वो accurate कब तक होता है, is accurate to six digital or more, यह तो होगे हमारा typical frequency counter के बात, अब next question हम देखते हैं, कि which is not function of the fuse, fuse हमारे घर के अंदर जो हता, fuse का काम क्या होता है, कि अगर excessive current आ रही है, तो हमारे circuit को या गर देवे, ब्रेक कर देखते हैं, तक हमारे equipment है, जो जले नहीं, तो हम option देखते हैं, to make it impossible to use appliance that are too large for a given circuit, गलत, to limit the amount of power that a device can drop from the electrical circuit, यह भी गलत, वो यह थोदिन decide करता है कि कौन से equipment कितनी power draw करेगा यह नहीं करेगा, to make sure that current drawn by appliance cannot exceed a certain limit, यह भी नहीं करता है, अगर आपने appliance लगा रखी है, उसको current लगा रखी है, तो वो तो उसके circuit device जाने कितनी current रो करता है, to ensure there is enough current available for an appliance to work right, यह काम हमारा क्या करता है, fuse का काम करता है, fuse क्या ensure करता है कि enough current available for an appliance to work right, अगर उससे जदा current होगी तो यह हमारे circuit को क्या कर देगा, break कर देगा, नेक्स्ट के बात करें, औसकिलोस्कॉप cannot be used to indicate, औसकिलोस्कॉप हमने CR-O पड़ा, उसके साथ में CR-O एक्टरे से, cathodry औसकिलोस्कॉप जब पड़ा, तो वो क्या काम करता है, frequency को measure करता है, ठीक है, signal voltage करता है, ठीक है, यह wave shape की भी करता है, लेकिन वो हमारा energy को indicate नहीं करत है, यह जब हमने वोल्ट मीटर पड़ाता है, तब हमने बात करें वोल्ट मीटर का जो internal resistance होता है, वो बहुत हाई होता है, जो होता है, ताकि उसके अंदर जो current है, वो minimum से minimum जाए, अगर high resistance होगा ताकि वो वोल्ट मीटर के अंदर error ना प्रोडूस हो, तो वोल्ट मीटर होता है, एक सबस्क्राइब होता है, थे ल्ची पर शॉनित होता है, वो झर पिर उनिटाइफ हो होग से मेंच को एनरजी कब नेक्चि वॉनिट करने तो, को तो सिसके यूज किया जाता है, तो इकनतर करने के लिए कि को है थे तो इलेक्टर इनेक्रोम करता है, एलेक्रक Fahr कालच पर मेजर करता है। हमारा इंडिकेरट करता है प्रजेंश रफ्छत और यह क्लो मिट्र करता है यह दो तकम से बनाए, क्लांब're , Mira क्वाल मिट्रिकल एनलाइस इंस्टुमेंट इंस्ट्रुमेंट, डिट्मेजर के kg kima काइड दो् आमउंट आप ट्रमेटर क्या करता है यह हमने के इसे चाहँ है है के दोनों को गएपर करने के काम आता है यह आज को है पास में कोई ऐसा के और Як अधर देक्व मोटर मुटर के नाम से जांते यह क्या काम हती है हमारे डोमेस्टिक अप्लाइंस के अंदर जहां पर हमारे स्टार्टर में इस्टार्टर यूज करते हैं तो वह क्या होती है हमारी ट्रेन होती है स्टार्टे तो बर्लोटर मोर पर चिर एहारे स्टार्टर मोर खिरतर में तरब हो क्व यानिक्षट में इस्टेप पर मोटर के बाते हैं मोटर के पॉलिकेशन hates the pressure ट्वक्ष सिह ए हसे आलेवेडर डूं जिया का अपका अगसांपल और इस्टेंबर मोटर के बां के बात करें तो क्या थे मैं क्यों मुछ teachings में के ऐसी मोटर मारी सिंगड जैसी मोटर जैसी मोटर या तो यह मोटर होती है जो इसको क्या सब्सक्राइब करकते हैं कि दोने ऑप्षिन करेक्ट लेकिन बात करते हैं मौटर होती क्या है तो इस्टेपर मोटर इस टाइप ओप rust就到 ओलिकतर्चेंटर्ट्री च्रोटेशन कंधिये क्या काम करती है डिजिटव परर्फाटीन इक्यों सतीती है 53 इडिजिटल पॉलस इन्टू मेकानिकल शाप्ट रोतेशन कंदर इस 와 रॉपहींस आम्युifa fotograf सब्सक्राइब कि हमारा के नदर इस नारा कि पडसे बात करें हम रहने ने इसे लिंग horse का उन्दर होता है मिदो जय टमारी घर्व आधर रीज्वर ऑनसें खेंस खुला कर्म्हेम्न करना इस्थिए दो मोटर होती है यास यूनिवर्शल मोटर हमारी डॉमिस्टिक अप्लाइंस के अंदर छोटे जैसे आपके क्या होगी जैसे हमने मिक्सर गाइंडर की बात करें तो हम यह बात करते हैं जो यह दूसरी मोटर है सिंगल मोटर उनके एप्लिकेशन चाहिए तो इस्प्लिट फेज आपके सामने इस्प्लिट फेज मोटर का एग्जमपल के स्प्लिट फेज मोटर का पर यूज ओती है हमारी इस्मॉल ड्रिल प्रेशेज शोप गांडर इस्मॉल बेल ड्राइवन कन्वेयर वसिंग मशीन यहनि जहां पर मुझे स्टार्टिंग टोर की रिक्वार्मेंट थ मेरे हारी एडोर कांदर थेक्वाइरब तैक त्युस कंदर, रिकोरडopen प्लेर कंदर, प्लेर कंदर, इसमॉल केंद्स यहनि कांदर, इलेक्रिकल क्लॉक गांदर इस्टेसिस मोटर क्या होते हैं इस्टेसिस मोटर की बात करें तो हम रोटर पर क्या कोई भी एक्षाइटेशन प्रोवाइडल नहीं करवाते हैं ठीक है इस्टेसिस मोटर के इस्टेटर की बात करें तो इसमें दो तरह की वाइंडिंग होती है मेन वाइंडिंग दूसरी होती हमारी ऑपजलेरी वाइंडिंग और इसके अंदर कभी यह शेड़ेट टाइप के पॉल भी हम यूज करते हैं और रोटर की बात करें तो इसके अंदर ही hysteresis loss हो जिस loss को हम यूजज करके किया करते हैं मारी मोटर को यूज़ करते हैं और डार डार्ट डज नॉट करी एंइडिक जब उसके पर कोई वाईंडिक नहीं तो उसके से उसके आपर कोई एक्साइटेशन भी नहीं होगा तो दीडिसी कि एक्टाइश एक्साइश नहीं इस्टेश्स मॉटर की बात करें तो सिंक्रोन स्मॉटर विदी इन फाम एर के भी हमने देख लिया किस्टोर से लोस आज वेरी हाई अब इस्टार्टिंग टॉर्ट होता है इसका नोइज लेवल ऑफ एस्टेश्स मॉटर इस वेरी लोग ज जाना अगर आपको कम ज्यादा चले तो कैसा लगेगा तो यह क्या पॉंस्टेंट स्वीड के अंदर अगर यूज करना हो तो महां पर हम कौन सी यूज करते हैं इस्टेश्स मॉटर नेक्स्ट बात करें टू वाइंडिंग ओफ ए ट्रांस्फोर्मर में में क्या होता है इं स्वेलों बिच्ट नेक्स्ट गंड़िए नेक्स्ट फट्रों फेक्टर ऐसी वटेश्स फंपक्र करता है आरे में सब्ली ऊपने विडिए विडियोंने पटाता है विच आप फॉलमिंग गिसम इल्पार्ट ऑप ओशीश्रीज स्रीज में सीरीज में क्या उन्हीं फिक्व of current with respect to the circuit voltage will current or voltage voltage current lake कर रही है या current lead कर रही है डिपेंड किसके बहुँत इन रेजोनेंस रेजोनेंस के अंदर प्योड और अगर रेजोनेंस के तरह करेंगा फिरली रजिस्टिट की तरह क्योंकि एलों सी डब्ली व्रबर वन अपन डब्ली दोनों एक दूसरे को क्या करने ने लिफाइग तो हमारा रेजोनेंस हो हमारा सरकिट किसके तरह प्रेगा प्रोली रजिस्टिव सरकिट के तरह है नेक्स्ट को बात करें यह क्वेशन आपके लिए वोल्टेज इन सी था है ठीक है तो यह जो कॉश्चन है इसका आप लोग ट्राइब करेंगे नहीं होगा तो फिर हम जब भी अगला नेक्स ट्रेक्शल लेंगे उसके अंदर हम बात करेंगे यूनिट विछ इंडिगेट था रेट घो इंठ एक्ट्रेक इनर्जी एक्स इनर्जी के एक्स्बिद एइञजानिक यूनिट हुटी है सिम्पल्गांफ्वर इसका ABCD वोट या एंपिर आध्या को जम्ट या वोल्ट तो वॉट तो होती है ओपावर की पोलब होती है आपके चाटज की फिक्रोंट हमार वोल्टेज की आउनपए क्या हो आमरा एंपिर आब मीटर unit which indicate the rate at which energy is expended so unit indicate the rate at which energy is expended to energy per unit time to power or power unit to power what next question the AC generator or alternator operate on the principle of Newton's law पे निकरता है Electromagnetic induction पे करता है क्योंकि हम यह मैं आप जंडेटर माइनस दीफाइब इस प्रिंसिपल पे काम करता है तो यह हमारा क्या है फिर आदे लौफ Electromagnetic induction next question in induction motor consist of consist of main parts इस्टेटर होता है यह रोटर होता है इस्टेटर रोटर दोनों यह दो आइसका बहुत इसका बहुत इसका नेक्स्ट कोश्ण इस इन्य ट्रांस्पोर्मर मैक्जिमूम efficiency occur when maximum efficiency के लिए क्या होता है हमारा के बीएट नीटा मेक्स इकवल टू फुल लोड के बीए तो अगर डबलु आई इकवल टू डबलु कोपर लोस होगे तो हमारा अगर आइरन लोस इकवल टू होगे कोपर लोस तो मेरी efficiency का हो जाएगी maximum ठीक है ला नंबर ओफ बिट नीट टू एड्रेस फोर के मेमोरी कितने बीट की जुरूत पिड़ेगी कि 4K का मतलब किया होगा 2 का स्कार इंट टू के एक किलो बैट का मतलब किया होगा दस टुकी पावर टेन यानि टोटल नुमर ओफ एड्रेस लाइन कितनी रिक्वाईर वी मेरेको 12 यानि 12 नुमर ओफ बिटस नीड इट एक्सट तीन के बाद करें विच अब दा फॉलोग आध्यांपल ओप इस्पुल डिवाईस अगर आपको फ्रेंटर यूज्व करते हों और प्रेंटर जब्ही करते हैं वाद यही आता है नंब भाट होता है इस्पूल दिवाइस वह क्या होता है लाइन प्रिंटर उस्टू प्रिंट दा आउट पूट ओफ ए नंबर ओफ ज 마시죠 रोग्राम इसको हमकर सके। नेक्सक्रेशन के बात करें प्रोग्रम काुंट्र किसे होता है यह युर। अग। 1 लोकेशन rappelle घृइच्टर पर सबस्क्राइब यह लार्च है। भी ट्रांसफर्ड इस उसको होता है मुलमरी एड्रेस रेजिस्टर यह कोशन हम पीछले टॉक्ष में कर चुके इस लिए एन इंस्ट्रेक्शन साइल इस मेड़ा फफ वन और मोर एग्जीक्यूट इसा कि यह जब हमने पढ़ा था जो आभी है तुमस आज के लिए इतना है काफी और बागे हम कोश्चेन है जो हम नेक्स्ट लेक्शर केंदर देकिंगे थेंक्यू